हे दोश्तो नमस्कार हमारे अपनी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है दोश्तो इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि 36 पीसी एस जो पीटी होने वाला है 17 फैब का 17 फैब का उसकी आप तैयारी कैसे करें जी हां दोश्तो वैसे आपकी तैयारी तो अब होई गई होगी आप थोड़ा बहुत उसमें सुधार कर सकते हैं और मैं आपको कुछ ऐसे पॉइंट बता रहा हूं जिन पर यदि आपकी तैयारी खरी उतरती है तो आप यकीन मानी है आपकी तैयारी सही है यदि खरी नहीं उतरती है तो प्लीज इन जो भी आपको दिन बचे हैं 10-12 दिन इनमें आप इसी गरुसा सुधार करें यह जो मैं आपको जानकारी देने वाला हूं यह मैंने पिछले सालों के question paper देखें उनी को ध्यान में रखकर मैं आपको जानकारी दे रहा हूं देखी दोश्तों जो CG PSC के लिए यह आप current affair 2018 का पढ़ रहे हैं तो आप पूरी तरह से गलत तो नहीं लेकिन आप गलत हैं आपको 2017 का current affair पढ़ना जाए क्योंकि उसमें जो data पूछा जाता है वो जैसे एक जाग 15 में होना है तो 13 का data पूछेगा 17 में होना है तो 15 का पूछेगा 19 में होना है तो फ्रें 17 का data पूछेगा तो आपको 17 की जो रिपोर्ट आई हो एक दो fact पढ़े है यदि आपने ऐसा किया है तो आप गलत है दोश्तों आपने पंचाति राज के बारे में आप पढ़ रहे हैं तो पूरा पढ़िए क्योंकि उसमें वो जो question design करता है वो इस प्रकासी design करता है कि उसके 6-7 fact देदेगा उसके बाद मैं आप से पूछेगा पर देट मैं से कौनसा सही है और कौनसा सही नहीं है तो आपको काफी ज्यादा confusion होगा तो पहली तो पहली तो प्रहिए दूसरी बात है आप जो भी पढ़े है पूरा deep में पढ़े है यदि आप थोड़ा बहुत पढ़ोगे तो आप काफी ज्यादा confusion में हो जाओगे और त CGPSC का जो एक्जाब पेपर का लेवल है वो काफी ज्यादा difficult आता है और इसका जो C-set है वो क्वालिफाइग कर दिया है तो उसकी अब ज्यादा कोई दिक्कत नहीं है लेकिर फिर भी आप देख ले उसका वो भी पेपर काफी ज्यादा difficult आता है और CG को अलके में आले CG क 50% के आसपास question पूछे जाते हैं और CGPSC भी एक और बात है कि मुझे थोड़ा data पूछता है तो आपको data याद रहना चाहिए चाहे वो जदगंदा वाला हो या फिर economic survey वाला हो या फिर budget वाला हो तो यह कुछ important बात हैं दोस्ते दिया आप इनको ध्यार में रखते हुए आ तैयारी की है आपने इस प्रकार की तो यकीन बारी है आप जरूर successful होगे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्दवाद